नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel N P group में। दोस्तों इस चैनल पर मैं जेवर एयरपोर्ट से रिलेटेड दोस्तों जानकारी लाता रहता हूँ, खबर लाता रहता हूँ। तो जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगी मैं उसको आपके पास तक भेजता रहूँगा। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं कि आज क्या है जेवर एयरपोर्ट की खबर। तो दोस्तों देखिए, जेवर एयरपोर्ट के पास शूटिंग के लिए कंपनियों का चयन किया जा रहा है। तो दोस्तों दोस्तों पंद्रह जनवरी तक चयन कर दिया जाएगा कंपनी का। तो इसकी दोस्तों और भी जानकारी ले लेते हैं, तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए इस वीडियो को। नोएडा वरिष्ठ संवाददाता, इंडोर स्टेडियम और शूटिंग रेंज के संचालन के लिए कंपनी का चयन पंद्रह जनवरी तक पूरा होने की उम्मीद है। शुक्रवार को इसके लिए तकनीकी बिड खोली जाएगी। इसके बाद फाइनेंशियल बिड खोली जाएगी, जिसमें सबसे कम कीमत लगाने वाली कंपनी का चयन किया जाएगा। इनका निर्माण कार्य पूरा किया जा चुका है। इसी महीने 25 जनवरी को मुख्यमंत्री परियोजनाओं का शुभारंभ करेंगे। तो देखिए दोस्तों, स्टेडियम और शूटिंग रेंज के लिए संचालन के लिए कंपनी का चयन किया जा रहा है और 15 जनवरी तक इसकी चयन करने की उम्मीद है। और देखिए शुक्रवार को इसकी बिड खोली जाएगी, तकनीकी बिड, उसके लिए फाइनेंशियल बिड भी खोली जाएगी, जिसमें कि जो कम कीमत वाली कंपनी होगी उसका चयन किया जाएगा। इंडोर स्टेडियम व शूटिंग रेंज के संचालन के लिए चार से पाँच बार कंपनियों से आवेदन मांगे जा चुके हैं। अब तक कंपनी का चयन नहीं किया जा सका है, लेकिन अब एक बार फिर कंपनी के चयन की प्रक्रिया चल रही है। नोएडा प्राधिकरण के अधिकारियों ने बताया कि इस बार कंपनी का चयन होने की पूरी उम्मीद है। इंडोर स्टेडियम और शूटिंग रेंज 25 जनवरी के बाद कभी भी खिलाड़ियों के लिए खुल जाएगा। स्टेडियम में बैडमिंटन आठ नग, जूडो दो नग, टेबल टेनिस चौदह नग, कुश्ती दो नग, बास्केटबॉल दो नग, फेंसिंग दो नग, हैंडबॉल एक नग, वॉशिंग बॉक्सिंग तीन नग, वॉलीबॉल तीन नग, भारोत्तोलन वेट लिफ्टिंग एक नग, जिम्नास्टिक तीन नग, ताइक्वांडो दो नग हैं। इस तरह शूटिंग रेंज में दस मीटर रेंज में तैंतीस स्टेशन, पच्चीस मीटर रेंज सोलह स्टेशन व पचास मीटर रेंज सैंतीस स्टेशन बनाए गए हैं। तो देखिए दोस्तों, जेवर क्षेत्र के पास, जेवर एयरपोर्ट के पास देखिए स्टेडियम और शूटिंग रेंज बनने जा रहा है, जिसकी 25 जनवरी तक पूरा होने की उम्मीद बताई गई है दोस्तों। और देखिए उसके बाद यहाँ पर ये सारे स्टेडियम में सारे नग आ चुके हैं, खिलाड़ियों के जो भी स्पोर्ट के सामान है वो आ चुके हैं। और 25 जनवरी के बाद में देखिए दोस्तों, खिलाड़ियों के लिए कभी भी ये स्टेडियम खोला जा सकता है। तो दोस्तों ये जानकारी थी जेवर एयरपोर्ट से रिलेटेड और वहाँ के आसपास के क्षेत्र की। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और लाइक करिए। धन्यवाद दोस्तों।